मैं इसका सार्किट भी आप लोगों के साथ सेयर कर रहा हूं पहले देखिए इसको कैसे लगा के काम कर सकते हो इसका एक्चली काम कितना अच्छा है वो देखिए हेलो फ्रेंट इजी नोलेज में अब सभी को स्वागत है देखिए आज का यह वीडियो है यह एक्चली सेयर्टी तेये के लिए है जो लोग साथ पर काम करता है वो लोग के लिए वीडियो बहुत हीहलफूल होगा कैंक हो हमने सरों सेयर्टी की deeply काम करता है थीधे ओण जरौटेण के यौज़ा पर जबेघते हैं का वीडियो पार सप्रपलई में संग कि सब्सक्टे voltage output voltage low होती है बहुत टाइम यह देखते है कि फ्लेक्ट्च चुटट कर रहा है तब हम आज़ कॉन्फ्यूज हो जाता एक्चली फॉल्टेज जो कॉंस्टेट्रेट्र ली ऐसा कॉंडिशन पे है तो प्रोब्लेम एक्चली कहां पढ़ा है? SMPS का primary section पर है या SMPS का secondary feedback section है उच पर problem है वो हम लोग कैसे find out करेगे easy तरीके से कम समय पर हम लोग कैसे confirm कर सकते हैं जो actually problem कहां पर है उसके बारे में ये video अब लोग देखिए देखिए ऐसा fault को recovery करने के लिए मैंने एक इसा वाला एक PCB board बनाया है circuit बनाया है इसको लगाते ही आप लोग को इजी तरीके से पता चाले जाए कि कोई भी circuit पे और कोई भी circuit हो चाइना हो LG हो Samsung हो कोई भी circuit पे आप लोग feedback circuit में ये वाला PCB कर सकते हो करके देखिए बहुत दिन से मैं भी कर रहा हूं इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग भी काम पे किसी का काम पे लग जाए तो अच्छा होगा इसलिए मैंने आप लोग साथे अब लोग साथ सोच रहा है हो यह तो 5-wire वाला module है आप लोग जो काम करते हो नहीं नहीं प्रिंट एक्चली यह 5-wire वाला module नहीं है यह 5-wire वाला module का बॉक्स है और PCB भी वही का है लेकिन PCB पे जितना components था मैंने उसको remove कर दिया हूं करके देखिए मैंने अपने circuit के मैंने यह component इसमें लगाया हूं मैं इसका circuit भी आप लोग के साथ सेर कर रहा हूं तो पहले देखिए इसको कैसे लगा के काम कर सकते हो इसका अच्छली काम कितना अच्छा है वह देखिए अच्छली मैंने इस पे लगा दिया हूं क्योंकि जब PCB पे काम करूंगी तभी यह जो circuit है किसी voltage के साथ attach ना हो जाए इसलिए connector दिया हुआ इसमें preset भी है वगर आप देख पा रहे हूं तो पहले मैं दिखाता हूं जो चाइना PCB है इसमें मैं क्या करता हूं पावार देता हूं तो पावार देने से पहले मैं क्या करता हूं माल्टिमीटर का जो प्रोप है व जो कि इसलिए मैं soldering कर रहा हूं कि यो की preset दुजरी हाथ से घुआना पड़ेगा तब भी मीटा नहीं पकड़ पाऊंगी इसलिए यह देख पा रहे हूं यह 110 का कुंदेंसर फिल्टर है तो मैंने माल्टिमीटर का रेट पावीशी पे के साथ मैंने जूड दिया है अभी म दिखा रहा है एक्चली अभी 130 वोल्ट है यह PCP के कुछ देखने का जरूरूद नहीं यह जो फोल्टेज है अब लोग इसको इसको जो फिटवेक सर्कुट है आपने इधर बहुत सी चड़ चड़ कर दिये देख लिए फिर भी इसका जो वोल्टेज है डाउन नहीं कर पा रहे हो तब ही क्या करेंगे तब ही यह वहला मोडूल को अब लोग इस्तमल कर सकती है तो मैंने देखिए मैंने दिखा कर दा हूं यह जो मोडूल है इसके लागाने में कितना असानियत है मैंने पहले क्या करता हूं PCV का पावर आफ कर देता हूं उसके बाद क्या करता हूं यह जो आफ्टो कफलार है यह जो आफ्टो कफलार है आफ्टो कफलार को मैंने रिमूब कर देता हूं पहले जो PCV पे काम करना है वो PCB का जो कफलार है उसको आपको विमूग कर देना है तो देखिए मैंने PCB का मैं जूम कर लेता हूँ थुड़ा कि मैं दिखा में कि कोशिस कर रहा हूँ देखिए मैंने जो कफलार है कफलार को मैंने क्या क्या रिमूप कर दिया मैंने क्या करता हूँ यह जो मॉड्यूल है मैं मोड्यूल का क्या कर मॉड्यूल मैं देखिए यह चारो वैयर है चारो वैयर का यह जो दोनों वैयर है रेड और ब्लैक बाला जो रेड और ब्लैक वाला जो वायर है इसको मैं क्या करता हूं और 110 का जो कॉंडेंसर है उसी के साथ मैं जोड़ देता हूं देखिए नेगेटिव को मैंने क्या करता हूं दो वेर जोड देना, बाकी रहेगा यह दो नो वेर, यह यह योलो जो वेर है, इसको क्या करना है, इसको कपलर का चार नमर पिन पे और ब्लू वेर को कपलर का तीन नमर पिन के साथ जोड देना है, कपलर का जो दो, तीन और चार नमर पिन कहां रहता है, प्राइमरी सेक्षन बयाते है दो तो हें देखिए कि यह यह जो फिन है यह है कप्लार का तीन नम्मोर चान नम्मोर पिन आपने देखा मैंक अधि क्या कर दिया हूं अभी क्या करता हूं कप्लार की तीन नम्र फिन पे के साथ जोड दिया हूं ओके सो देख लिए अफरेंट मैं जूम हटा लेता हूं हटा के अब लोग को माल्टिमीटर के साथ दिखा रहा हूं अभी देखिए और दिता हöm कितना अट्पूट हो रहा है देखिए माल्टिमीटर में कितना रहा है 89 अभी क्या रहा था 130 गर क्या रहा था हैँ अभी क्या करेंगे इस में जो प्रीके लगा हुआ है इसको हम लोग थोड़ा खूमाएंगे तो देख पारेहों नम्ल्टिमीटर का बिटेज का रिकॉर्मेंट का जो वोल्टेज है उसको उसमें आप लोगों को रख दिना है देखिए ओंटिंग पर हमने रख दिया क्यूंकि कभी कबार हो जाता है क्या फिटबेक सर्किट पे बहुत से दिक्कोत ही होती है तभी हम लोग को पता नहीं चल रहा है एक्चली वो जो प्र प्राइमरी सेक्षन पी हो रहा है या फिटबेक सेक्षन पी हो रहा है अप लोग अगर अगर बना मोड्यूल आप बना के रखे तो आप लोगों को कम करने का बहुत सी बहुत जॉल्दिया कर पाऊगे देखिए एल जी किट में क्या होता है कैं का प्लार को के आउट मोडियूल है इसमें कोई इतना आसा जो टील सा कुछ नहीं है मैं इसका सरकीट आप लोग को डॉक करके दिखाता हूं आप लोग आसानी से ऐसा एक मोडियूल अब बना के आपके वार्क सपर राख सकते हो काम को जोल्दी करने के लिए फॉल्ट को जोल्दी ढूंडना है तो में अर्सा करता हूं आप लोग बहुत इन मोडियूल हिलपफल लगेगा क्योंकि में ऐससा मोडियूल बना करा हूं мünde मिल्दी हो कर लेता है तो मैं बहुत जूلदी हैं और लेता हूं तब सब्सक्राऋ आट-प्रपूट या सब्सक्राइब प्राइमेरी का प्रॉब्लेम है बहुत जल्दी में उसके बाद मैं ढूंडता हूं इसमें अगर मैं एक मडूल लागने के बाद देखता हूं जो वोल्टेज मेरा फस्क्लस बन गया तब ही में आउट्पूट पे जो फिट्वेक सार्किट होता है उसी में टाइम बेस्ट कर रहा हूं इसका अच्च्छली काम सो देखिए मैं अगरे और एक पीसे भी जो यह लेकिन यह देखिए यह वाला पीसे भी थोड़ा अलग है यह और टोसिबा के चाइना वाला तो किट है लेकिन पावर सपली में थोड़ा अलग है इसमें देखिए एस्ट्या दिया हुआ ह अर देख पा रहा है हो सायत इस में venous ऐस्ट्या है और इसमें देखिए एटल four three one करके है इसमें इसमें अध्रा पॉंडर नहीं है इतरी इसमें प्रोब्लेम दखिए इसमें प्रोब्लेम देखिए दिखने के बाद आब लोग भी कनफीच होजा त्सकित और का प्रोब्लेम है लेकिन यह मोड्यूल लागाने के बाद आप लोग भी इजी तरीके से समझ पाओ गई यह मोड्यूल का कितना जुरूरत पड़ेगा काम करने टाइम करने के लिए टाइम दे सकते हो तो कोई बाद नहीं मोड्यूल का कोई जुरूरत नहीं लेकिन यह मोड्यूल आप वाक्सप पे बनाके रहाख सकते हो तो काम जोल्दी हो जाएगा अब लोग फाइंड आट कर पाऊ गए प्रोब्लेम किदार है क्योंकि मैं टेग्नी सियानु क्या होता है देखिए यह बाला PCP पे देखिए देख पार है इसमें एक्चोली क्या है देखिए 125 से लेकर 140 फोल्ड तक बोल्ट तक बोल्टेज थोड़ा-थोड़ा करके इंक्रीज हो रहा है तो आप कॉनफर्म नहीं हो पाएंगे कि एक्चोली इसमें फोल्ट कहां है मैं फिर पार बंद करके चालो कर देता हूं उस पर आप देख पाऊगे सम्पेस का रूल्स क्या आप लोग भी पता है कि बोल्टेज कॉंस्टेंट फिक्स्ट रहेगा लेकिन देखिए मैं बंद कर दिया हूं अभी पावर देता हूं देखिए देखिए 130 से लेके 130 सरी 125 से ले जो होता है उसमें प्रिसेट नहीं दिया हुआ रहा था ज्यादा तो सर्किट पर एलजी पर सेमसंग पर आप देख सकते हो तो स्वरी फ्रेंड मैं बात करते हुए यह जो लाइन है इसको मैंने माल्ड मीटर का लाइन मैंने रिमूब कर दिया हूं इसलिए मैं फिर लगा देता हूं अभी देखिए अभी इसमें भी मैं क्या करता हूं इसका जो कपलार है कपलार को मैंने रिमूब कर लेता हूं कर दिया हूं उसके बाद मैं क्या करता हूं इसके जो वही रूल्स है यह बाला मोडिल को क्या करेंगे इसका जो रेड और ब्लैक वह रहे हैं को क्या करेंगे वङंटें में के साथ जोड़ देंगे और ब्लैक को कि ग्राउन के साथ जोड़ देंगे है वैई जोड़ दिया हूं अभी क्या करता हूं कपलार का जो तीन और चाद ना मत टार्मिनल है इसके उसमें इसका और बाकी दोनों वह एल को जोड़ दीता आपने मोड्यूल को बनाने के टाइम आपका मुर्जी आप जैसा भी कलर हो सके आप लगा सकते हूं उसके हिसाब से आपको जोड़ना है कपलर में और यह योलो वैर को मैं क्या करता हूं देखिए यह लो को इस नमबर 14 प Chi जोड़ द्या अभी में पावर देता हूं पावर देने के बार देखिए मैं 10 सक्या हूं सो देखिए हम लोग क्या करेंगे लेंगे इसका फीक्स्ट है लेकिन देखिए मैंने क्या करता हूं इसका जो कि सच है गोलाने के बाद है पारये इसलिए आप लोग ऐसा मोड्यूल बनाकि आप लोग आपके वागslेश right राख सकते हो इसमें देखिए voltage fixed आ रहा है आप 110 करना है तो preset को थोड़ा गुमाने के बाद 110 हो जाएगा उसमें बड़ी बात नहीं है लेकिन मैंने फिर भी एक बार power off करके देखिए power off करके power on करता हूं देखिए इसमें देखिए 117 करके voltage fixed flexure नहीं हो रहा है अगली बार की तरह अभी में किरता हूं इसका जो PCB जो मैंने इस circuit बना है उसका circuit आप लोगों को मैं draw करके दीखाता हूं एक्छॉली की तो सार क्ट को पहले मैं क्या करता हूं यह pcb को जब मोट कर लेता हूं आई uh कि अधिधी में क्या करता हूं तो इसका जो सार्कीड है उसको ड्राव करकर आप लोगों को संथ डिसकस करता हों वह सर्कीड आप लोग अब लोग हो सकते तो ऐसा वाला जो मोड्यूल का बेक खबार है अब लोग भी लगा सकते हो क्योंकि जब लगा होगे तब अब लोग सby्यूल को इसमें इसमें मैंने कपलर्व लिखा कर दीज हूं काम करने में उसके साथ मैंने जोड दिया हूं ओही अब लोग कर सकते हो यह तर फिर फिर नहें लगा पिन है उस से वैर जोड कि उधर एक नमबर और दो नमबर कीन पर लगा सकते हो आपके जैसा मोरी यह ऐसा कर सकते हो देखिए वही PCB है वही जो ए बाला जो मॉडिल है उसका पीसी भी भी था उसका फॉयल मैंने काट करके ऐसा एक बना यहां है इसका मैं सार्कीट आप लोग में ड्रा करके दिखाता हूं फ्रेंट आप लोग को बनवाना है तो आप जी तरीके से ऐसा एक सार्कीट बना सकते हो देखें यह में दूनों लाइन ड्रोगर लिया हूं एक्चोली यह है 110 का लाइन 110 भोल्ट और यह है ग्राउंट 110 ग्राउंट का लाइन है अभी क्या करना है एक अठारा पंड्रो ट्रांगिस्टर लेना है देखें अध्रोप अंड्रो ट्रांग लेली जिए अध्राप उन्डरोई इसका यह वाला हिस्था एमीटर है एमीटर पे हम क्या करेंगे a 6.2 वोल्ट का जेना ऐसे निगेटिव के साथ लागा देंगे ए और सूर्प उन्डोफ तू इस में एक resistance को हम जोड़ देंगे ये वाला जो resistance है इसका value है देशो kilo ohms अभी क्या करना है base में हम क्या करेंगे positive से एक resistance उसके बाद एक preset उसके बाद और एक resistance ऐसे negative के साथ जोड़ेंगे ये वाला जो resistance है ये है 5.6K ओके यह जो प्रिसेट है यह प्रिसेट 2K या 200 2002 करके जो प्रिसेट आता है और यह जो रेजिस्टेंस है यह 100 के रेजिस्टेंस ओके बेस को हम लोग क्या करेंगे इसी के साथ जोड देंगे 100 के के बाद अभी और एक काम करना है क्या और दोनों रेजिस्टेंस को लेना है इधर एक और एक इधर यह बाला जो रेजिस्टेंस है यह 47K और यह बाला जो रेजिस्टेंस है 22K अभी क्या करना है इधर से एक लाइन लेना है कपलर जो होता है अब लोगों पता है एक कपलर का एक नोमबर पीन और ये दो नोमबर पीन जिसमें ऐसे कि बायास पर डावड रहता है आपको क्या करना है एक नमबर पीन के साथ यह वाला का सियह कानेक्सन जोड़ देना है और यह जो कालेक्ट। के साथ इंप ένα ट्रांगीस्टर जो टार है इसके साथ क्या करना है यह जो दोनॉंबर का लीड है अप्डिक प्लर का इसको जोड़ देना है उच्छा है और एक कम कर सकते हो यह जो इसमें एक 104 ख लगा सिर्विकज़ के लिए अ हेह स्थाथ दोनों प्मका भिंट्नेश्टर्धी मेफ जया हो strike 2004 कोई भी आलगा सकते हो यह से क्या और कुछ नहीं और गोडम होज़ आ तो अब लोग को साथ ये सार्किट समझ में आ गया ज्यादा कुछ स्प्यार नहीं है असनी से आप कर पाऊगे देखिए एक फोर और त्री और फोर नोमर जो पीन है कपलर का इसी से आप दोनों और को जोड़ के आप आउटपुट कर सकते हो इसका जो और कहां जोड़ोंगे प्रायमरी सेक्षन पर कंपलर ऊहिए उसको ऑपन करके उसका तीन नमर और चान नमर पर ये दुनोंगे का जोड़ देना है और यह जो वांटेन का पाजिटिव लाइन है और यह जो वांटेन का नेगेटिव है इसे मैंने क्या क्या एह से इधर से ब्लैक जोड़ दिया तो यह नेनने क्या करता हूं आ seal की सप्लाइब के लाका देता हूं इसन जोने show अन्यून अन्यूंत देख पा रहे हो है मैं paradox कर लेता हूं और Teilında का पर सब्सक्राइब और को मैं पक्राइब कर न nhiब और एक हमाई और यूर्ट आप लोग आपके वर्कसपटे बनाकर राख सकते हों मैं आपसे बादा करता हूं यह आप लोगों को बहुत ही काम करने टायम बहुत ही help करेगा बहुत ही मैंने तो बहुत सी सार्कीट पर भी ऐज़ा कि पिसी बी लगा कि मैंने सार्कीट को भी छोड़ दिया क्योंकि मैंने एक LG Straight में बहुत komtiverifaक से काम कर रहा था लेकिन उसका पावर रेडि नहीं कर पा रहा था उसका पता चलता उसका फीडबेक में ऐक मोडस लगने के बाद पता चलता है इसके फीड़िबेक सार्कीट में ही प्रोब्लेम है इसलिए मैंने एक सार्कीट डिजन किया उसके बाद लगा दिया तो बींदास चल रहा है कोई प्रोब्लेम इसु नहीं हो रहा है अब लोग ऐसा करके आप लोग को वार्कसप पर राख सकते हो देखिए जो लोग प्रोफ लोग के लिए कोई दिखकत से बाद नहीं जो लोग काम कर रहा है इतना नोलेज नहीं है लेकिन कर रहा है बहुत सी टाहिम लगा करता है वो लोग के लिए मेरा प्रैस है अगर मैंने एक बात और बातना चाहता हूं familiar और लोगों को किसी भी और कोई बीट राफिक पर apat अब लोगों को को जनकर री चाहिए होता है तो आप लोग मेरे कमेंट पर बता सकते हूं मैं किसी भी सरकिट को जैसे समझता हूं उतनी असानी से अब लोगों तो दिखाऊंगी जो LED पे LED SMPS है उसमें अक्चलिए फाइब वोल्ट से 50 वोल्ट का अंदर वाला जो बोल्टेश होता है उसका जो फीडवेक सर्कीट है वह मैं बाद में डिजन करके मैं PCP पे बना के आप लोगों के साथ डिसकर्स करेंगी अगर यह वीडियो आप लोगों को थोड़ा हिल्फुल लगा है तो मेरे चैनल को लाइक कर सकते हो कि मैं कोसिस करता हूं अब लोगों को थोड़ा हिल्फ करने के लिए अगर आप लोग चाहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ा सकते हो मैं देखा हूं बहु देखिए विडियो देखिए देखके कुछ नॉलेज एक अठा कीजिए मैं यह नहीं कहता हूं आप लोग मेरा वीडियो देखिए कहीं भी किसी का भी वीडियो देखके आप लोग electronics knowledge collect किजिए thank you so friends आज का वीडियो में यही तक